दोस्तों बात करें तो इंडिया के अंदर आज के समय में Airtel, जियो, वोडाफोन आइडिया के रेट इंक्रीज हो चुके हैं और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट मिला था आपको BSNL को। BSNL का सब्सक्राइबर बेस यहाँ पे इंक्रीज हो गया, लेकिन आज भी देखा है तो BSNL के साथ एक दिक्कत है कि नेटवर्क स्टेबल नहीं, हर जगह 4G नहीं आता और जहां पे आपका Airtel और जियो आपको 5G प्रोवाइड करते वही BSNL आज भी 3G पे है। तो क्या BSNL की 5G की कहानी क्या है, एक दो बातें बताता हूँ। सबसे पहले तो अगले साल 2025 तक ये प्लान किया जा रहा है कि यहाँ पे ये लोग 4G का पैन इंडिया रोल आउट कर देंगे, यानी कि 4G की कोर टेक्नोलॉजी पे काम करेंगे और अच्छे तरीके से टीसीएस जैसी कंपनी के साथ कोलैबोरेट करके लोग 4G को कर देंगे पैन इंडिया। आज भी इंडिया के अंदर 4G available है BSNL का, लेकिन रोल आउट यहाँ पे हो रहा है। वही बात करें 5G की तो BSNL का प्लान ऐसा है कि आने वाले समय में उसी 4G कोर टेक्नोलॉजी को यूज करके लोग BSNL अपने 5G को रोल आउट करेगा, जिसका बेनिफिट ये रहेगा कि इनको ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार जो 4G के लिए जो बैकबोन जो सारी चीज़ें उन्होंने क्रिएट करी है वही सारी चीज़ें ये लोग इंप्लीमेंट कर देंगे अपने 5G के लिए। तो डेफिनेटली 5G भी BSNL का आएगा और ऑलरेडी कुछ अच्छी चीज़ें पता चली है BSNL के 5G से रिलेटेड। पहली चीज़, BSNL 5G पे बेस्ड ट्रायल टेस्टिंग में एक वीडियो कॉल परफॉर्म की गई, अच्छी चीज़ है। इसके साथ ही BSNL के 5G इनेबल्ड नए सिम कार्ड्स को लॉन्च किया गया। हालांकि आपको बता देता हूं सिम कार्ड्स का इतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता कि आप 4G यूज़ कर रहे हो, 5G यूज़ कर रहे हो। ये सिर्फ एक मार्केटिंग का तरीका 5G रेडी सिम कार्ड, क्योंकि आज भी 90% जो सिम कार्ड है उन पर 5G चल सकता है। 5 टू 10% ऐसे छोटे मोटे यूज केसेस होते हैं जहां पे आपको एक नया सिम कार्ड लेना पड़ सकता है। इसके अलावा बात करें तो 5G के ट्रायल टेस्टिंग दिल्ली के कई सारे इलाकों में चल रही है, जहां पे कुछ कुछ जगहों पे 5G को टेस्ट किया जा रहा है। तो कुछ अच्छी चीजें चल रही है 5G के साथ। और BSNL को 5G के अंदर एक ग्रोथ भी देखने को मिली है और ओवरऑल स्पीड्स के साथ भी अच्छा परफॉर्मेंस हो रहा है। बस ये कि BSNL धीरे धीरे अपने नेटवर्क को स्ट्रॉन्ग करे, मार्केट के अंदर सबसे सस्ता तो इसका बेनिफिट ये लोग उठा सकते हैं। और अच्छी बात है BSNL के साथ कि अब लोगों के ऊपर उसका भरोसा आ रहा है। और पिछले कुछ महीने में, यानी कि अगर हम जुलाई का महीना और अगस्त का महीना भी जितना हुआ है उससे देखें तो यहाँ पे BSNL ने पहली बार सब्सक्राइबर बेस को इंक्रीज किया है। अब देखने वाली बात है कि ये चीज यहाँ पे BSNL कब तक ले पाता है, ये एक देखने वाली बात होगी BSNL के साथ यहाँ पे क्या होता है और आने वाले फ्यूचर में BSNL का कहानी क्या रहती है और क्या BSNL कभी भी जियो Airtel से कभी लड़ पाता है कि नहीं लड़ पाता, ये एक चीज होगी। इसके साथ ही अगली न्यूज के बारे में बात करें तो वो है Xiaomi की तरफ से। Xiaomi देखा तो आज के समय बहुत सारी टेस्टिंग कर रहा है, वो कर रहा है बैटरी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड और एक स्पेसिफिक चीज उसने फाइंड आउट करी कि यहाँ पे साढ़े सात हजार एम एच की बैटरी मोबाइल फोन के लिए टेस्ट कर रहा है, जिसको 100 वॉट की चार्जिंग से चार्ज किया जाएगा। अब साढ़े सात हजार एम एच तो बहुत बड़ी लगती है, आमतौर पे साढ़े सात हजार एम एच की बैटरी आपको टैबलेट में देखने को मिलती है। इंडिया में जो फोन आया था जिसमें सात हजार एम एच की बैटरी आई थी, एक आया था सैमसंग की तरफ से, लेकिन साढ़े सात हजार एम एच की बैटरी का फोन अगर लेकर आती है Xiaomi जैसी कंपनी बहुत सही चीज़ होगी और उसे फास्ट चार्ज करती है, आधे घंटे में फुल चार्ज होता है तो कमाल की चीज़ है। क्योंकि सच बताऊं आज के समय में प्रॉब्लम क्या है, इंडस्ट्री के अंदर हर कोई फास्ट चार्जिंग पे काम करता है लेकिन बैटरी के ऊपर ज्यादा काम नहीं करता। अगर बैटरी को इंप्रूव किया जाए, बैटरी बैकअप को इंप्रूव किया जाए तो एक बेहतरीन चीज होगी। अभी हाल फिलहाल तो 5000 से लेकर 5500 mAh नया स्टैंडर्ड बना है, लेकिन बहुत ही जल्दी 6000 mAh और सात हजार साढ़े सात हजार एम एच की बैटरी अगर मोबाइल फोन में मिले तो ये बहुत सही चीज होगी। तो अब देखने वाली बात है, इसकी ट्रायल टेस्टिंग तो चल रही है लेकिन Xiaomi वाले से लेकर कब आते हैं। इसके साथ ही Airtel से भी रिलेटेड यहाँ पे न्यूज है। Airtel ने देखा जाए तो सब्सक्राइबर बेस उसका काफी ज्यादा अच्छे तरीके से इंटैक्ट रहा है यहाँ पे जब से प्राइस हाइक हुआ है। और Airtel देखा तो आज के समय में जो उसका एवरेज रेवेन्यू पर यूजर होता है ARPU, वो सबसे ज्यादा है जो कि ये थ्री हंड्रेड रुपीज। और यहाँ पे देखा तो Airtel का जो सब्सक्राइबर बेस है वहां पर भी कोई लॉस देखने को नहीं मिला। तो और Airtel कंसिस्टेंटली यहाँ पे काम कर रहा है और एक स्टेबल पोजीशन उसने यहाँ पे क्रिएट कर रखी है। बेसिकली बात है कि Airtel जो है वो यहाँ पे जो टॉप ऑफ द pyramid होता है वहां पे काम करता है, यानी कि जियो हर यूजर के लिए काम करेगा, लेकिन Airtel ने सोचा कि थोड़े प्रीमियम के ऊपर काम करेगा, इसलिए वो अपनी Airtel ब्लैक सर्विस लाता है। Airtel ने अपना टीवी सब्सक्रिप्शन लगा रखा है, सारी चीजें उसने प्रीमियमाइज करके रखी ताकि हम महंगा प्रोवाइड करेंगे लेकिन बदले में आपको एक प्रीमियम सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, जिस कारण से जो प्रीमियम यूजर बेस है उसने यहाँ पे पकड़ रखा है Airtel ने। तो ये भी एक पॉजिटिव साइन देखने को मिला Airtel को, स्पेशली प्राइस हाइक के बाद भी। सबसे ज्यादा जो इंपैक्ट पड़ा है वो पड़ा है यहाँ पे जियो को। और जियो के बारे में बात कर रहा था तो आपको बता सकता हूं कि यहाँ पे 29 अगस्त को जियो से रिलेटेड कुछ अनाउंसमेंट हो सकती है। ये ज्यादा बड़ी अनाउंसमेंट आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन कुछ चीजें आपको देखने को सुनने को मिल सकती है, जैसे कि 4G फीचर फोन के अंदर अभी जियो फोकस कर रहा है। 5G फोन जियो की तरफ से आना बहुत ही ज्यादा मुश्किल लग रहा है क्योंकि अभी जियो का फोकस यहाँ पे 5G फोन बिल्ड करने पे नहीं है। इसके साथ ही अगली चीज जो मेरे को यहाँ पे लग रही है वो लग रही है कि जियो वाले यहाँ पे काम करेंगे अपने सैटेलाइट ब्रॉडबैंड के ऊपर, और वो देखने वाली बात हो कि उसका रोल आउट यहाँ पर किस तरीके से होता है। इसी के साथ ही बात करें तो गूगल के Pixel 9 से भी रिलेटेड न्यूज है। अगली हफ्ते यहाँ पे लॉन्च होने वाला है इंडिया के अंदर गूगल Pixel 9, लेकिन Pixel 9 को यहाँ पे आप थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हो, आप Pixel 10 के ऊपर जा सकते हो। बेसिक रीजन तो ये कि इस बार भी जो Pixel है उसके अंदर जो टेंसर है वो बनाया गया है सैमसंग की टेक्नोलॉजी के ऊपर, जो सैमसंग की फैब्रिकेशन प्रोसेस होते हैं, और उसके अंदर आप लोगों को पता है कि पास में काफी ज्यादा हीटिंग इश्यूज थे। और अगले साल ये लोग TSMC के ऊपर मूव करने वाले, जो कि बहुत ही ज्यादा एडवांस चिप्स बनाती है और थ्री एन एम बेस्ड डिजाइन उनका काफी ज्यादा एफिशिएंट है। और अगले साल के अंदर आपको मेजर इंप्रूवमेंट भी देखने को मिल सकते हैं। तो अगर गूगल पिक्सल लेने का सोच रहे हो तो इस साल मत लेना, अगले साल लेना। और अगली चीज यहाँ पे पिक्सल फोन्स के लिए कि इस बार भी पिक्सल फोन जो 9 सीरीज है वो अभी इंपोर्ट होकर आ रही है इंडिया में। अभी मैन्युफैक्चरिंग के बारे में बोला गया था लेकिन अभी तक शुरू नहीं करी है। देखने वाली बात होगी गूगल पिक्सल यहाँ पे इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे कब शुरू करता है। इसके साथ ही बात करें तो फाइनली इंडिया के अंदर अब आपको शायद इलेक्ट्रिक बाइक्स देखने को मिले, क्योंकि अभी भी इंडिया के अंदर देखा जाए तो आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं।
लेकिन Electric Bike का जो जमाना रहता है उसे यहाँ पे कुछ कंपनीज लेकर आई थी, लेकिन उसे सक्सेसफुल नहीं बना पाई। जैसे की बात करें, रिवोल्ट ऐसी कंपनी ने शुरुआत करी थी, एक अल्ट्रा वायलेट अपनी प्रीमियम बाइक लेकर आती है, लेकिन Electric Bike एक ऐसी चीज है जो इंडिया या ग्लोबली कोई भी कंपनी उसे क्रैक नहीं कर पाई। ओला इलेक्ट्रिक अपनी Electric Bike को शोकेस करने वाली है, लेकिन अगले साल ही उसकी डिलीवरी शुरू होंगी। देखने वाली बात है क्या वो ऐसी बाइक बना पाए हैं जो यहाँ पे मार्केट को क्रैक कर पाए और एक ऐसा एक्सपीरियंस दे पाए लोगों को जो एक मोटरसाइकिल से लेना चाहते हैं, क्योंकि मोटरसाइकिल एक ऐसी चीज है इलेक्ट्रिक के अंदर वो उसको एक्सेप्टेंस आज तक नहीं मिली है। स्कूटर्स को मिली है, मोटरसाइकिल को नहीं मिली। ये एक देखने वाली बात है। और आज भी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल ऐसी चीज है जहां पे एक बड़े डिस्ट्रप्शन की यहाँ पे जरूरत है। देखते हैं ये चीज यहाँ पे कब तक क्रैक होती है। और हाँ, अगर ओला इलेक्ट्रिक ने सच में अगर अच्छी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल बनाई होगी ना, तो मैं सोच रहा हूँ उसको खरीद के रिव्यू उसका बनाऊं। क्या बोलते हो आप लोग, ये बात चलेगी यहाँ पे? वेल, आने वाले फ्यूचर में देखते हैं क्या रहता है। लेकिन आज के इस टेक पॉडकास्ट के अंदर इतना ही। ये कुछ टेक न्यूज़ थी इस हफ्ते की जो इंटरेस्टिंग थी, मैंने उनको लगा आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.